येस, dear students, we are doing worksheet, phase number 41, subject is math, now count and write the numbers in the box, count करना है, then box में write करना है, और बस यही करना है, आपको count and write आता है, चलिए आज करके देखती है, add के sums है, देखी ये add का sign है, प्लस का sign है, ये pens है, one, two, तो two लिखा है, there are one, two, three, four, there are four pens, two plus four is equal to six, कैसे पता लगा, six के से आएंगे, फिर हम क्या करेंगे इसको, one, two, three, four, five, six, सब को इक अठा count कर लेंगे, और यहां लिख देंगे box में, right, हमने जब पिछली worksheet की थी, तो उसमें हमें पहले two दे दिये थी, फिर one दिया था, और फिर three के three भी दे दिये थे, है न, तो हमने इनको count करके नीचे box में लिख दिया था, लेकिन अब इसने हमें दोनों दियें, और हमें खुदी ही count करने कि total कितने हो गई, next चलिए, चलिए है हमारे पास ice cream, यह कितनी ice cream है, one और two, यहां लिखेंगे two, और फिर यह कितनी ice cream है, one, तो हम लिख देंगे आपे one, अब यहां कितनी लिखें, क्या करना है, इन दो इनको सब को total करना है सब को count करना 1,2,3 तो हम लिखतेंगे आपर 3 ही यह plus का sign है plus के sign के इधर वाली भी और plus के sign के इधर वाली भी सब को इकठा count करके इधर वाले box में लिखना है next चलते है eggs है eggs count करते है 1,2,3 तो यहाँ हम लिखेंगे 3 फिर count करेंगे 1, 2, 3 फिर लिखेंगे 3 और फिर अब हम इनको सब को count करेंगे किस-किस को plus के sign के जो इधर है इने भी और जो plus के sign के इधर है उने भी आप सब को count करो 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 हो गए तो अब यहाँ हम बॉक्स में लिखेंगे 6 next है हमारे पास cake है बड़े cake होता है न 1, 2, sorry, sorry 1 तो यहाँ लिखेंगे 1 फिर plus का sign है फिर यह वाला कितने है 1 यह है, 1 यह लिखेंगे अब दोनों को count करो 1, 2, फिर अब हम लिख देंगे यहाँ पर 2, आरे वाँ, तो तो तुमारी पसंद की चीज़ आ गई है toffies है न, आप चलो इने toffies को count करेंगे 1, 2, 3, 4 और यहाँ पर लिखेंगे 4, ऐसे बड़ा सा और फिर plus का sign और फिर यह वाले toffies भी count करेंगे 1, 2, 3, and 4 इस box में, plus के sign के जो इधार देखी है न, इसमें लिखेंगे 4, आप 4 और 4 अब सारी count करेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 इसके बाद हैं भई, चेरी एपल्स हैं, यह एपल्स 1, 2, इधर 2 लिख दिया, ठीक है और इधर कितने एपल्स हैं, 1, 2, इधर भी 2 लिख दिया अब सभी एपल्स को एक साथ count करो 1, 2, 3, 4, और यहाँ हमें लिख दिया, 4 और इस तरह से आपने आज एड करना सीख लिया है ओके, have a nice day, do in your book